Good afternoon friends. तो अभी तक हमने आपको बताया कि अब जो गुड्स है, गुड्स पहुंच गया ये बर्थ पर, यानी कस्टम पोर्ट पर ये हमारा जो गुड्स था वो पहुंच जाता है। और यहाँ गुड्स के लिए जो है कस्टोडियन की देखभाल में ये गुड्स इंपोर्ट हो जाता है। अब अनलोडिंग होने के बाद में, अनलोडिंग होने के बाद गुड्स इस बर्थ पर रखा हुआ है। अब इंपोर्टर्स को इंफॉर्मेशन मिलती है, इंपोर्टर्स को इंफॉर्मेशन मिलती है कि ये गुड्स आ चुका है। हाँ जी, तो इंपोर्टर को अब क्या करना होता है, इंपोर्टर्स को इस गुड्स को रिलीज कराना है। रिलीज कराने के लिए क्या कर सकता है इंपोर्टर जो है, इस गुड्स को रिलीज कराने के लिए इंपोर्टर्स के आगे दो तरीके हैं। एक तरीका है कि वो इस गुड्स को तुरंत लाके इसको इशू कराए, इशू फॉर होम कंजम्पशन, यानी अपने घर पे ले आए, अपने घर ले आए। या अभी क्या करे, अभी फॉर the time being दूसरा काम वो कर सकता है कि इसको यहां से जो बर्थ पे पड़ा हुआ है यहां से वेयर हाउस में शिफ्ट कर दे, अपना वेयर हाउस के अंदर, वेयर हाउस के अंदर रख दे। ठीक है, क्योंकि यहां पर यदि गुड्स आने के बाद में 3 दिन से ज्यादा पड़ा रहता है तो उसको डैमरेज यानी फाइन, डैमरेज क्या कहते हैं, पर डे का डैमरेज यानी फाइन देना होता है। तो इसलिए क्या होता है, इंपोर्टर्स को क्या करना है, गुड्स अपना रिलीज कराना है। तो इसके लिए क्या करना होगा इंपोर्टर्स को, आजकल साइट पे जाके बिल ऑफ एंट्री वो या तो bill of entry e file कर दे और ई फाइल से उसका जनरेट हो जाएगा bill of entry on the basis of the documents, ठीक है। या दूसरा काम क्या कर सकता है, वो बिल ऑफ एंट्री 4 कॉपी में जो कि व्हाइट कलर की होंगी, व्हाइट कलर की यहां जो 4 कॉपी प्रॉपर ऑफिसर को अंडर सेक्शन 46 के अंदर ये बिल ऑफ एंट्री बनाएगा। Bill of entry under section 46 importer को बनानी है अंडर सेक्शन 46। आजकल ई फाइल की परमिशन मिल चुकी है, ठीक है, ईयर 2014 के अंदर अब हम बिल ऑफ एंट्री फाइल कर सकते हैं ई फाइलिंग। इससे पहले 4 कॉपी फाइल करनी होती थी किसको, प्रॉपर ऑफिसर को। प्रॉपर ऑफिसर इन 4 कॉपी के बेसिस पर एसेस करता था। ये जो 4 कॉपी है ये एक्चुअली फॉर्म होता था, क्या माल आया, कब आया, क्यों आया, कैसे आया, कितने का माल है, कितनी ड्यूटी बनती है, इसके बेसिस से वो एसेस करता है ड्यूटी, और उस ड्यूटी को या तो ई पेमेंट किया जा सकता है और उस ड्यूटी को बैंक में पे किया जा सकता है, ठीक है। इसकी 4 कॉपीज होंगी, तो एक कॉपी, 2 कॉपी पीओ के पास जाएंगी, एक बैंक के पास और एक एसएससी के पास। उसके बेसिस पे एक पीओ एक ऑर्डर बनाएगा। पीओ क्या बनाएगा, एक order, clearance order बनाएगा अंडर सेक्शन 147। इस ऑर्डर को जब हमने ड्यूटी का पे कर दिया, सारा काम कर दिया, तो उसका जो क्लियरेंस ऑर्डर्स दिखाएंगे इसको कस्टोडियन को। तो कस्टोडियन कोई भी लोडिंग अनलोडिंग या जो भी चार्जेज होंगे उसको चार्जेस करने के बाद में इसको रिलीज कर देगा और रिलीज करके इंपोर्टर उस गुड्स को घर पे ले जाएगा।
हवा तो बहुत है।
ओके, जो भी रिलीज कर देगा आफ्टर पेइंग पोर्ट ड्यूज।
हाँ।
और दूसरा तरीका है, इंपोर्टर अभी इसको घर नहीं ले जाना चाहता, तो इंपोर्टर क्या करेगा
अरे भाई शर्म नहीं ऐसा लगता है।
इस केस में, यदि वो वेयर हाउस में ले जाना है तो या तो ई फाइल करेगा, ठीक है,
चेंज होगी क्या? बेचारे की गेम खेलने की टेस्ट ही चेंज होता जा रहा है।
इसके अंदर जो वाइट की, इसके अंदर वेयर हाउस के लिए येलो कॉपीज,
और घर में सब
4 येलो कॉपीज बनाएगा और इस 4 बिल ऑफ एंट्री की ये पीओ को सौंपेगा। पीओ इसके बेसिस पे क्या है, जैसे यहाँ तो क्या दिया था क्लियरेंस ऑर्डर से पहले उसने एसेस की थी ड्यूटी और वो ड्यूटी पे की थी बैंक के अंदर। यहाँ जो है रफ एस्टीमेट बनाएगा,
सूरत में।
रफ एस्टीमेट ऑफ
हाँ, 13 साल।
ड्यूटी, और उस ड्यूटी से
नहीं, उस दिन प्रियल से बात हुई थी तो प्रियल कह रही थी कि वो नहीं आई है।
डबल अमाउंट का
वो उसके 4 दिसंबर को उसका बर्थडे था ना, तो मैंने 6 तारीख को याद आई।
बॉन्ड लेकर
आज तेरा।
एक ऑर्डर पास करेगा PO, order under section 60, और इस ऑर्डर को लेकर जब इस कस्टोडियन के पास जाएंगे तो कस्टोडियन यहां से गुड्स वेयर हाउस में ट्रांसफर कर देगा आफ्टर टेकिंग पोर्ट ड्यूज,
हाँ, दोबारा दे आओ। और ये हाल चाल।
और आप अपने घर पे चले जाएंगे, आपका माल वेयर हाउस में रखा हुआ है। अब कुछ समय बाद, मान लो 2 महीने बाद, after 2 months, after 2 months, 4 months, 6 months, अब इंपोर्टर्स कहता है वेयर हाउस से माल छुड़ाना। तो इसके केस में बिल ऑफ एंट्री या तो कंप्यूटर से जनरेट करेगा, अदरवाइज ग्रीन कॉपी बनाएगा 4 copies of bill of entry, और उस बिल ऑफ एंट्री के बाद में ये जो 4 कॉपी है वो अगेन सबमिट करेगा, सबमिट टू the PO. ये ग्रीन कॉपी पीओ के पास जाएंगी, पीओ इधर ही बैठा हुआ है, ठीक है। तो कुल मिला के हम इसको दोबारा से बनाते हैं, थोड़ा सा स्पेस कम हो रहा है। ये प्रॉपर ऑफिसर है, ठीक है। इस प्रॉपर ऑफिसर पर, ये प्रॉपर ऑफिसर है, तो यदि होम कंजम्पशन के लिए importer bill of entry 4 copies of white colour की कॉपी देगा या फिर ई फाइल करेगा बिल ऑफ एंट्री और वहां से नंबर नोगट नंबर जनरेट होगा, या फिर वेयर हाउसिंग के लिए 4 copies yellow bill of entry generate करेगा या ई फाइल करेगा, ठीक है। या तो इंपोर्टर ई फाइल करेगा या फिर 4 कॉपीज ऑफ येलो, और यदि वेयर हाउस टू होम ले जाना है इसको तो 4 कॉपीज ग्रीन अप्लाई करेगा। तो ये प्रॉपर ऑफिसर बैठा हुआ है, तो ये होम कंजम्पशन के लिए जाएगा, तो यहाँ final ड्यूटी एसेस होगी और ये ड्यूटी पे करनी होगी, duty is to be paid in bank और ई पेमेंट।
इस केस में क्योंकि ये वेयर हाउस में माल जाएगा तो इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर बॉन्ड इश्यू होगा। बॉन्ड कितने का होगा, double of rough duty estimate लेने के बाद में, और इस केस के अंदर final ड्यूटी असेसमेंट होगा। ये जो बिल ऑफ एंट्री फाइल करेगा ये करेगा अंडर सेक्शन 46। ओके, ये भी अंडर सेक्शन 46, ये जो फाइल होगी अंडर सेक्शन 68 होगी। इसका जो पीओ की तरफ से ऑर्डर जाएगा, ऑर्डर किसको जाएगा, ऑर्डर टू कस्टोडियन। ये कस्टोडियन यहाँ बैठा हुआ है जिसके पास गुड्स है, इस कस्टोडियन के पास गुड्स है, तो ये कस्टोडियन के पास इस केस में ऑर्डर जाएगा। क्लियरेंस ऑर्डर कहते हैं इसको, क्लियरेंस ऑर्डर, हाँ जी, अंडर सेक्शन 47। ये क्लियरेंस ऑर्डर देना होगा और पोर्ट ड्यू देना होगा। ये लेने के बाद में ये क्लियर कर देगा, क्लियर, और इंपोर्टर इसको, इंपोर्टर अपने घर ले जा सकेगा, इंपोर्टर घर या ऑफिस जहां भी है ले जा सकेगा। इस केस के अंदर पीओ जो ऑर्डर देगा ये ऑर्डर होगा order of warehousing under section 60। तो यहां से ये गुड्स जो है वेयर हाउस में चला जाएगा। ये गुड्स कहाँ चला जाएगा, वेयर हाउस में। ओके, आफ्टर पेइंग ये order and after paying port dues.
ओके, इसमें ये अंडर सेक्शन 68 4 कॉपी इशू करेगा और इसमें ऑर्डर भी जो आएगा final ऑर्डर आ जाएगा। ऑर्डर अंडर, ये दोनों ऑर्डर जा रहे थे किसके पास? कस्टोडियन के पास। ये कौन है? ये है कस्टोडियन। तो ये जो ऑर्डर है, ये दोनों ऑर्डर गए थे कस्टोडियन के पास। ये जो ऑर्डर जाएगा ये कस्टोडियन के पास नहीं जाएगा, कस्टोडियन से तो माल वेयर हाउस, ये वेयर हाउस कीपर होगा यहाँ पर, इस वेयर हाउस कीपर के पास ये ऑर्डर जाएगा final ड्यूटी असेसमेंट के, और ऑर्डर करने के बाद में साथ में पोर्ट, साथ में जो भी अपना डैमरेज और वेयर हाउस का जो भी रेंट है, ये देने के बाद में ये गुड्स इंपोर्टर के पास पहुंच जाएगा। ओके, क्योंकि वेयर हाउस कहता है 3 दिन में आप उठा लीजिए, 3 दिन यहाँ पर पोर्ट से हमको उठाना कब है, कस्टोडियन कहता है कि आप 3 दिन में उठा लीजिए, नहीं तो हम डैमरेज लेंगे। और वेयर हाउस में क्या है, वेयर हाउस वाला वेयर हाउस का किराया लेगा। ठीक है, तो ये पूरी प्रोसेस है। आप ये समझ लीजिए, सफेद कलर यानी ई फाइल नहीं होता तो white colour is for home consumption, और येलो कलर की बिल ऑफ एंट्री का जो वाइट कलर है, बिल ऑफ एंट्री है येलो कलर की, तो क्या है, तो ये समझ लीजिए वेयर हाउस जा रहा है, और bill of entry green colour की है तो वेयर हाउस टू होम जा रहा है। ये पोर्ट टू एससी है, ये पोर्ट टू वेयर हाउस है, और ये वेयर हाउस टू होम है। तो ये हमने आपको प्रोसेस बताई कि जब गुड्स आपका आ जाता है पोर्ट पर, उसके बाद इंपोर्टर को क्या करना है, इंपोर्टर को देखना है कि वो माल उसको घर पर लाना है, तो वो या तो ई फाइल कर दे और वहां से एक नॉगट नंबर जनरेट हो जाएगा साइट से, और बिल ऑफ एंट्री वहां पर वो ई पेमेंट कर सकता है। अदरवाइज वो जाके प्रॉपर ऑफिसर से ड्यूटी असेस करा के और बैंक में फाइल कर सकता है। और बैंक में फाइल करने के बाद में, ड्यूटी एसेस करने के बाद में प्रॉपर ऑफिसर उसको पूरी तरह वेरीफाई करेगा। वेरीफाई करने के बाद जब वो देखेगा कि पेमेंट पूरा हो गया, पहले वो उसका चालान बनाएगा, चालान बैंक में जमा हो जाएगा। जब ये एश्योर हो जाएगा पेमेंट हो चुका है, सब कुछ ड्यू हो चुका है, तो वो ऑर्डर दे देगा कस्टोडियन को कि भाई आप इनको माल रिलीज कर दीजिए। माल रिलीज कर वहाँ पर पोर्ट के कोई जो चार्जेज होंगे वो कस्टोडियन को देने के बाद में माल अपने घर ले जा सकता है। अगर वो सोचता है कि अभी हमें माल नहीं उठाना, तब भी वो माल जिस तरह भाई रिटायरिंग रूम होता है, वेटिंग रूम होता है रेलवे के अंदर, इसी तरह आपको क्या करना है, ये माल अपना जो पोर्ट पर जो बर्थ पे पड़ा हुआ है वहां से बेयर हाउस पहुंचाना है। बेयर हाउस पहुंचाने के लिए भी उसको क्या करना होगा, बेयर हाउस पहुंचाने के बाद भी पीओ के पास येलो कलर की बिल ऑफ एंट्री जाएगी। उस येलो कलर की बिल ऑफ एंट्री के बेसिस पे वो रफ एस्टिमेट करेगा, प्रोविजनल असेसमेंट करेगा ड्यूटी का, और उसकी डबल अमाउंट का बॉन्ड आपसे भरवा लेगा। फिल कराने के बाद में आपको एक ऑर्डर देगा, क्लियरेंस ऑर्डर। वो ऑर्डर जाके कस्टोडियन को दिखाना होगा, उसके बेसिस पे कस्टोडियन माल बेयर हाउस में शिफ्ट कर देगा। अब जब भी 2 महीने बाद, 4 महीने बाद, 6 महीने बाद आपको इंपोर्टर को बेयर हाउस से माल निकलवाना है, तो वो ग्रीन कलर की 4 copy bill of entry file करेगा। किसके पास? प्रोविजनल पीओ के पास। पीओ उस ग्रीन कलर की के बेसिस पे final असेसमेंट करेगा और final असेसमेंट करने के बाद में ऑर्डर देगा, क्लियरेंस ऑर्डर, कि भाई ये माल बेयर हाउस से, तो ये जो ऑर्डर होगा clearance order under section 68, ये ऑर्डर कस्टोडियन को ना जाके बेयर हाउस कीपर को के लिए होगा। बेयर हाउस कीपर उस एस्टीमेट के बेसिस पे रिलीज कर देगा माल, और माल इंपोर्टर ले जा सकता है और सारी फॉर्मेलिटी पूरी करने के बाद में अपना जो बॉन्ड दिया हुआ है उस बॉन्ड को वापस ले सकता है। ये है पूरी प्रोसेस, किस तरह माल जो है इंपोर्टर क्लियर करा सकता है होम कंजम्पशन के लिए या वेयर हाउस में रख सकता है और फिर वेयर हाउस से उसको रिलीज करा सकता है। ओके, तो फिर हम नेक्स्ट लेक्चर में और आगे का आपको बताते हैं कि आगे का क्या क्या प्रोसेस है। Thank you very much.